लोग सिनेमा देखने जाते हैं क्योंकि वे आम ज़िंदगी से हटकर कुछ मनोरंजन चाहते हैं, कुछ हल्की फुल्की मजाक, कॉमेडी, ताकि जीवन में नीरसता ना रहे। लोगों की इसी दिलचस्पी को देखते हुए फ़िल्मों में मनोरंजन का, हास्य का अपना एक अलग महत्व रहा है। ओल्ड हिंदी मूवीज़ की बात करें तो पहले लगभग हर फ़िल्म में एक हास्य कलाकार होता था, जिसका अपना विशेष स्थान होता था, जिसे देखकर लोग सारे गम भूल जाते थे। फ़िल्मों में हास्य का तड़का लगाने वाले एक ऐसे ही कलाकार थे rajendra nath, जिन्हें PopatLal के नाम से भी जाना जाता है। साठ और सत्तर के दशक में rajendra nath ने कई फ़िल्मों में काम किया और अपनी कला से दर्शकों का खूब मनोरंजन किया, खूब हंसाया। बतौर हास्य अभिनेता Hindi cinema में rajendra nath ने तब एंट्री की जब महमूद, जॉनी वॉकर, मुकरी, केष्टो मुखर्जी जैसे दिग्गज हास्य अभिनेताओं का दौर था। बावजूद इसके अपनी काबिलियत से rajendra nath ने अपनी अलग पहचान बनाई। rajendra nath का जन्म 8 जून 1931 को हुआ था। उनका परिवार पेशावर का रहने वाला था। आज़ादी से पहले उनके पिता करतार नाथ Madhya Pradesh में रीवा स्टेट के इंस्पेक्टर जनरल होकर आए, जिनके साथ ही उनका परिवार भी Madhya Pradesh आ गया। rajendra nath के सात भाई और चार बहन थीं। पृथ्वीराज कपूर से उनके परिवार के घनिष्ठ संबंध थे। यहाँ तक कि राज कपूर से rajendra nath की बहन कृष्णा की शादी भी हुई थी। शादी के बाद राज कपूर ने Prem Nath को Mumbai बुलाकर Prithvi Theatres में काम दिला दिया। बाद में उनके भाई rajendra nath और narendra nath भी Mumbai आ गए। rajendra nath की दूसरी बहन उमा ने बाद में अभिनेता प्रेम चोपड़ा से शादी की। 1947 में rajendra nath फ़िल्मों की रुपहली नगरी Mumbai में अपनी पढ़ाई बीच में छोड़कर आ गए थे। पहले तो वो Prem Nath और बीना राय के साथ ही रहते थे, बाद में अलग रहने लगे। 1955 में हिंदी फ़िल्म वचन के साथ उन्होंने बॉलीवुड में शुरुआत की। Prithvi Theatres में rajendra nath ने कुछ नाटकों में भी काम किया। उन्नीस सौ उनसठ से पहले rajendra nath को फ़िल्मों में बहुत छोटी भूमिकाएँ मिली, जो उन्हें खास पहचान नहीं दिला सकी। किंतु उन्नीस सौ उनसठ में उन्हें नासिर हुसैन की फ़िल्म दिल दे के देखो में काम करने का मौका मिला, जिसमें उनकी भूमिका बड़ी व सराहनीय रही। 1961 में नासिर हुसैन की फ़िल्म जब प्यार किसी से होता है में rajendra nath के नए अवतार ने जन्म लिया, जिसका नाम था PopatLal. और इस PopatLal की भूमिका में वो इतने लोकप्रिय हुए कि लोग उन्हें PopatLal के नाम से ही जानने लगे। PopatLal के किरदार में उनका ड्रेसअप भी अनोखा था, जिसे देखकर ही लोगों के चेहरे पर हंसी आ जाती। मोटे फ्रेम का चश्मा, ऊंची फ्रॉक, ढीली हाफ पैंट, सिर पर हैट के साथ उनकी अजीबोगरीब हरकतों ने उन्हें वो सफलता प्रदान की कि PopatLal के नाम से उन्होंने अमेरिका और ब्रिटेन समेत दुनिया के कई देशों में स्टेज शो किए। ये किरदार लोगों के बीच इतना लोकप्रिय हुआ कि कई फिल्मों और धारावाहिकों में rajendra nath के किरदार का नाम PopatLal ही रखा गया। प्ले के अलावा rajendra nath को फिल्मों में छोटे-मोटे रोल मिलने लगे। ये रोल इतने छोटे थे कि किसी ने उन्हें नोटिस तक नहीं किया। Prem Nath की इंडस्ट्री में अच्छी पकड़ थी और कमाई भी अच्छी थी, तो काम ना होते हुए भी rajendra बेफिक्र होकर जिंदगी जीने लगे। देखते ही देखते Prem Nath को छोटे भाई का ये लापरवाही से भरा रवैया खटकने लगा। एक दिन rajendra nath की बेफिक्री से परेशान होकर Prem Nath ने उन्हें घर से निकाल दिया। rajendra बड़े भाई के दूसरे घर में रहने पहुंच गए। छत तो थी, लेकिन ना खाने के लिए पैसे थे और ना घर का सामान। एक स्कूटर थी, लेकिन उसमें पेट्रोल डलवाने के रुपए तक नहीं थे। वो खाने के लिए दोस्तों के मोहताज थे। उस समय rajendra nath यश जौहर के साथ रहते थे, जो उस समय एक साथ संघर्ष कर रहे थे। खाने पीने के लिए अब rajendra को काम ढूंढना ही था। Prem Nath ने जब अपना प्रोडक्शन हाउस पीएन प्रोडक्शन खोला तो भाई rajendra को उन्नीस सौ तिरपन की फिल्म शगुफा और उन्नीस सौ चौवन की फिल्म गोलकुंड का कैदी में साइड रोल दिया। दोनों ही फिल्में बुरी तरह फ्लॉप हो गई। उन्नीस सौ छप्पन में rajendra पहली बार हम सब चोर हैं फिल्म में कॉमेडी करते नजर आए और इस बार उन्हें हर तरफ से तारीफें मिलने लगी। उन्नीस सौ उनसठ में rajendra शरारत और दिल दे के देखो में फिर एक बार कॉमेडी रोल में दिखे। दिल दे के देखो इनकी जिंदगी की पहली बड़ी हिट फिल्म रही। उन्नीस सौ इकसठ में फिल्म जब प्यार किसी से होता है में rajendra ने PopatLal का रोल निभाया, जिससे उन्हें देश भर में इसी नाम से पहचान मिल गई। इस फिल्म में rajendra Nath लीड actor देवानंद पर भी भारी पड़ गए थे। उन्नीस सौ चौहत्तर में rajendra ने अपनी सारी जमा पूंजी लगाकर फिल्म द ग्रेट क्रैशर बनाई। फिल्म में नीतू सिंह और रणधीर कपूर लीड रोल में थे। rajendra को कॉमेडी में तो महारत हासिल थी, लेकिन फिल्म मेकिंग में इन्हें कोई अनुभव नहीं था। कास्ट, क्रू और डायरेक्टर ने जो फीस मांगी, rajendra ने हाथों हाथ दे दी। नतीजा ये रहा कि ओवर बजट होने से दस दिनों में ही फिल्म की शूटिंग रुक गई। rajendra अब अपने सारे पैसे और कर्ज लिए हुए पैसे भी लगा चुके थे, लेकिन फिल्म बनने से ही पहले रुक गई। कर्ज देने वालों को उनके पैसे वापस चुकाने थे। कर्ज उतारने के लिए rajendra nath हर फिल्म साइन करने लगे। छोटे मोटे रोल कर कर्ज चुका पाना नामुमकिन था।
लोगों ने उन्हें परेशान करना शुरू कर दिया और ज्यादा से ज्यादा ब्याज मांगने लगे। एक इंटरव्यू के दौरान rajendra ने कहा था, यूपी और दिल्ली के डिस्ट्रीब्यूटरों ने मुझे खून के आंसू दिए। मेरी स्थिति पता होते हुए भी लोगों ने मुझसे ज्यादा ब्याज लिया और एक एक पैसे निकलवाए। उन्नीस सौ इक्यानवे में प्रेमनाथ के निधन के बाद rajendra nath बुरी तरह टूट गए थे। सबको हंसाने वाले rajendra nath के चेहरे पर मायूसी साफ नजर आने लगी थी। सात साल बाद उन्नीस सौ अट्ठानवे में छोटे भाई narendra nath का भी निधन हो गया, जिसका सदमा काफी गहरा था। इसी साल rajendra nath ने अभिनय से दूरी बना ली, लोगों से दूर हुए और एकांत में जीने लगे। rajendra nath ने पर्दे पर भले ही हास्य भूमिका निभाई, किंतु वास्तविक जिंदगी में वो गंभीर थे। उन्नीस सौ उनहत्तर में उनकी शादी गुलशन कृपलानी से हुई। उनके एक बेटा और बेटी है। अंतिम कई साल rajendra nath फिल्मों से दूर होकर ज्यादातर समय घर पर ही बिता रहे थे। कुछ समय से उन्हें सांस लेने में तकलीफ होने लगी थी, जिसके चलते 13 फरवरी 2008 को उनका निधन हो गया। rajendra nath आज भले ही हमारे बीच नहीं हैं, किंतु अपने हास्य किरदार PopatLal के साथ आज भी वो हमारे बीच जीवंत हैं।